सिमरन, हमारे देश के जो स्वतंत्रता सेनानी हैं, उनकी वीरता की जो कहानियां हैं वो हम बचपन से सुनते आ रहे हैं।
बिल्कुल, और ये कहानियाँ ना केवल हम सुनते आ रहे हैं बल्कि हमारे जहन, दिलो दिमाग में ये कहानियाँ बैठ चुकी हैं और इन्हीं स्वतंत्रता सेनानियों की बलिदानियों की वजह से ही आज हम आराम से बात कर रहे हैं, अपनी मर्ज़ी से अपना जीवन जी रहे हैं और ये अधिकार हमें देते हैं हमारे कानून।
बिल्कुल ठीक कहा तुमने सिमरन, किसी भी देश को सुचारू रूप से चलाने के लिए कानून एक बहुत ही अहम रोल अदा करता है। लेकिन क्या तुम जानती हो कि ब्रिटिश काल में ऐसा नहीं होता था? ब्रिटिश काल में जो कानून बनाए जाते थे उनका मकसद होता था कि वो किस तरह से हमारे जो भारत के रिसोर्सेज हैं उन्हें ख़त्म करें और जो लोग आज़ादी चाहते थे, आज़ादी के लिए मांग करते थे, उन्हें भी दबाया जाता था।
बिल्कुल रतिका, तो चलिए जानते हैं कि ब्रिटिश काल में, ब्रिटिश पीरियड में ऐसे कौन से Draconian laws थे, यानी हम बात कर रहे हैं उन कठोर कानूनों की जिन्हें बनाया गया था खास तौर पर भारतवासियों पर राज करने के लिए, उन्हें झुकाने के लिए। और ये जानकारी साझा करने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ एक मेहमान उपस्थित हैं, चलिए उनसे आपका परिचय कराते हैं। हमारे साथ जुड़े हैं Adv.Vikrant N Goyal सर। नमस्कार सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
Senior panel counsel Central Government of India से।
नमस्कार सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे DD Morning Show में।
नमस्कार।
तो सबसे पहले तो हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आज हम Draconian laws के बारे में बात करें तो इस कहते क्या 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 कहा जाता है इसे, क्या होते हैं Draconian laws, उसके बारे में हमें बताइए।
Draconian laws एक्चुअली ब्रिटिश नहीं लाए थे।
ओके।
ड्रैकोनियन लॉ लाया था ड्रैको, जो कि एथेंस से था।
ड्रैको। हम्म।
700 बीसी में उन्होंने कुछ कानून लागू किए थे ताकि सत्ता वैसे ही चलती रहे जैसे चल रही है, लोगों को दबाया जा सके और लोग अपनी बात और सरकार की जो उस समय मोनार्की में जो राजा था उसके खिलाफ प्रदर्शन ना कर सके,
ओके। ओके। हम्म। ओके।
मतलब अपनी आवाज़ ना उठा सके
हम्म।
अपनी आवाज़ ना उठा सके।
लोग उसके खिलाफ।
ओके।
और सर इसके पीछे क्या-क्या मतलब मुख्य उद्देश्य थे? क्या भारतवासियों को दबाना था, क्या उन पर राज करना था? ऐसा कुछ आप हमारे साथ साझा करें।
जब ब्रिटिश ने ये लॉज को इम्प्लीमेंट किया तो उनका सबसे बड़ा कारण था कि आज़ादी की आवाज़ को दबाया जाए।
हम्म।
ओके।
भारत स्वतंत्रता चाहता था, जो कि हर व्यक्ति का एक अधिकार है, पर ब्रिटिश अपने आप को राजा समझ के हम लोगों को दबाना चाहते थे और इसी बिल्कुल।
अधिकार है, बिल्कुल। वो ये नहीं चाहते थे कि आज़ादी मिले। तो ये जो Draconian laws हैं, ये क्या हर भारतीय पर लागू किए जाते थे?
Draconian laws हर भारतीय पे लागू किए गए थे। ये इसमें यह कहना गलत नहीं होगा कि उस उन्होंने मुख्य चिन्हित किया था कि जो आवाज़ उठा रहे हैं उनको दबाने के लिए कैसे कैसे किस वर्ग पे क्या लॉ लगाने की ज़रूरत है।
ओके, तो वो लॉज लगाए गए थे कि जो आ, मतलब उन्हें दबाने के लिए, उनकी आवाज़ दबाने के लिए हर एक जगह पे एक लॉज लगाए गए थे, आप ये कहना चाहते हैं।
बिल्कुल।
ओके।
जी हाँ, और क्योंकि सर हम Draconian laws के बारे में बात कर रहे हैं, ये कुछ कठोर कानून थे, भारतवासियों को झुकाना चाहते थे अंग्रेज़। तो सर ऐसे कौन-कौन से Draconian laws थे जिनके बारे में जानकारी होना आज हमारी युवा पीढ़ी को हमारे लिए बहुत ज़रूरी है?
सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा वेनेकुलर प्रेस एक्ट, इसने प्रेस की अभिव्यक्ति की आज़ादी छीनी थी।
जी। अच्छा।
उसमें बोला गया था कि आप कुछ भी ऐसा नहीं छाप सकते, ऐसा नहीं बोल सकते जो कि ब्रिटिश एम्पायर के खिलाफ हो।
ओके।
फिर एक था रोलेक्ट एक्ट, इसने जो भी स्वतंत्रता की मूवमेंट होगी उसको अपने आप से इलीगल बोल दिया था कि अगर आप सरकार के ब्रिटिश राज्य के खिलाफ कुछ भी कदम उठाते हैं, उसकी आलोचना करते हैं तो वो इलीगल होगा।
अच्छा। हम्म।
एक मैं बताना चाहूंगा सिडेशियस मीटिंग एक्ट, क्योंकि आवाज उठाने के लिए लोगों को इकट्ठा होना जरूरी था, तो इकट्ठा होने पे भी रोक लगा दी गई थी, जिसका को बाद में उदाहरण देखना पड़ा कि जलियांवाला बाग हुआ।
जी। ओके। राइट राइट तो अभी आपने जैसे हमें बताया और इसको डिटेल में हम जानना चाहेंगे कि जो भारतीय उस वक्त आवाज़ उठाते थे ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट आज़ादी पाने के लिए, तो ऐसे कौन-कौन से अ, कानून बनाए गए थे उनकी आवाज़ को दबाने के लिए?
मुख्यतः तो जैसे मैंने आपको ये तीन लॉज बताए, इसके अंदर ना तो भारतीयों को इकट्ठा होने की आज़ादी थी, अगर वो इकट्ठा हो भी जाएं, ए, एक एक जगह पे कहीं पे भी सामूहिक तरीके से बिना परमिशन लिए आप नहीं बैठ सकते।
जी। ओके। you mean एक जगह पे इकट्ठा नहीं हो सकते थे? अच्छा। नहीं बैठ सकते।
यानी शांति प्रिय प्रदर्शन करने पर भी रोक लग गई थी।
इकट्ठा होने पे रोक थी, वो शांति प्रिय हो, वो शक्ति प्रदर्शन हो, कुछ भी हो, आप आप मिल नहीं सकते।
हम्म। <laughs> अच्छा। जी। जी, जी।
ओके। हाँ, मतलब एक
चा, चार लोग इकट्ठे बैठ के मिल नहीं सकते बिना सरकार से, ब्रिटिश राज्य से परमिशन लिए।
हम्म।
परमिशन लिए, ओके।
और ऐसे में सर अ, इन सब का प्रभाव आम जनता पर कैसे पड़ रहा था? क्योंकि अ, देखिए जैसे हम अपने घर में आराम से रह रहे हैं, आम जनता है और हम अ, अपनी रोज़मर्रा की अ, जीवन क्रियाएं, दिनचर्या को फॉलो कर रहे हैं, तो क्या लोग भयभीत थे और किस तरह से उन्हें प्रभावित कर रहा था?
देखिए, इन लॉज ने कहीं ना कहीं हमारे स्वतंत्रता मूवमेंट को और बढ़ावा दिया,
हम्म।
जी।
क्योंकि जब जब हम दबाए गए तो हमें आज़ादी का महत्वपूर्ण समझ आया, हमें समझ में आया कि क्यों हमें और आवाज़ उठा के, और हमें ये भी पता चला कि क्यों ब्रिटिश राज्य हमारे देश के लिए अच्छा नहीं है।
जी।
नहीं है।
हम्म।
अगर वो हम लोगों पे ये क्रूरता नहीं करते तो शायद भारतीय लोग आ, आग, इतना आगे नहीं बढ़।
आगे बढ़ते ही नहीं और आज़ादी के लिए अपने कदम नहीं उठाते।
हम्म।
बिल्कुल।
बिल्कुल, जितना उन्होंने दबाया उतना ही हमारे जो स्वतंत्रता सेनानियों ने उन्होंने पूरी कोशिश की कि हम आज़ादी को और ज़्यादा पाने की उनकी जो कोशिश थी वो पूरी हुई। बिल्कुल ठीक कहा आपने। तो अगर हम आज की बात करते हैं, आज जो हमारा भारत आज़ाद है और पहले की बात करते हैं स्वतंत्रता से पहले की, गुलामी के वक्त की, तो कितना क्या फ़र्क देखते हैं आप इन दोनों में?
इसमें ज़मीन आसमान से भी ज़्यादा फ़र्क मैं बोलना चाहूँगा।
बिल्कुल।
जी।
आज की डेट में हम पॉलिटिकली इंडिपेंडेंट हैं, हमें अपनी सरकार चुनने का हक है,
हम्म।
हम्म।
हम लोग इकोनॉमिकली ग्रो कर रहे हैं, हमारा आर्थिक विस्तार हो रहा है, हम हमारे पास ह्यूमन राइट्स हैं, सिविल राइट्स हैं,
हम्म। राइट। हम्म।
हम, हमें अभिव्यक्ति की आज़ादी है। हमारे यहाँ पे सामूहिक रिफॉर्म्स हो रहे हैं, सोशल रिफॉर्म्स हो रहे हैं।
जी।
देश हर तरीके से आगे बढ़ रहा है और आज की डेट में हम लोग डेवलप्ड होने के बहुत नज़दीक आ गए हैं।
तो यहाँ हमने कानूनों की भी बात की थी, अभी हमने शुरू में बात की, तो आप एक एडवोकेट भी हैं, तो कानूनों की अगर हम बात करते हैं तो किस तरह के ऐसे कानून हैं जो आज हमें ये लगता है कि हाँ ये आज़ादी के बाद हमारे बेनिफिट्स के लिए हैं?
देखिए, जब हम आज़ाद हुए थे तो हमारे ऊपर ब्रिटिश कानून लागू थे।
जी।
हमने समय समय पे देखते हुए कि कहाँ पे क्या ज़रूरत है, उस तरीके से बहुत सारे कानूनों में फेर बदलाव किया,
हम्म। जी।
बहुत सारे नए कानून आए। आपने कुछ एपिसोड्स पहले एक एपिसोड किया था
बिल्कुल, बिल्कुल।
बिल्कुल।
एमएसीटी एक्ट पे, जो
जी।
जी जी जी।
नया आया।
जी।
आ, आ, कल ही की बात है कि हमारे यहाँ दिल्ली का रिफॉर्म्स लागू किए गए।
हुँ।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक कहा आपने कि जो पहले और आज में ज़मीन आसमान का फ़र्क है।
बिल्कुल सर।
आज हम आज़ादी से सांस ले पा रहे हैं, खुल के जी पा रहे हैं, पहले ऐसा नहीं था।
हुँ। बिल्कुल, और स्वतंत्रता से पहले और आज़ादी के बाद हमने देखा कि कितने तरह के बदलाव आए हैं और उस दौर में हमारे स्वतंत्रता सेनानियों ने बहुत सी यातनाएँ सही, अमानवीय तरह के उन पर अत्याचार किए गए, पर उसके बावजूद भी वो डटे रहे, उन्होंने हार नहीं मानी।
हम्म। बिल्कुल, और draconian laws during British period पे हमारे साथ जानकारी साझा कर रहे थे advocate Vikrant N Goyal, senior panel counsel, central government of India. Sir, आपका हमारे DD Morning Show में आने के लिए और इतनी महत्वपूर्ण जानकारी देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you.
धन्यवाद सर।